तो हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुती जबरजस्त कॉंसेप्ट के बारे में जो की 100% decentralized है 100% secure और trustable system है दोस्तो इसका नाम है MetaForce जो की दोस्तो बिल्कुर new launching system है अगर आप इसमें join होते हैं तो आप इसमें बहुती अच्छे earning कर सकते हैं दोस्तो जैसे की आपने देखा होगा या नाम सुना होगा force आज का यह system 2 साल पहले launch होा था और इस system से लोगों ने लाखों करोडों रुपे की earning करी है आप चाहें तो यूटूब पर या Google पर force आज के नाम से search कर सकते हैं दोस्तो लेकिन अगर आप पहले ही MetaForce में अभी से ही join हो जाते हो तो आपको भी इसमें बहुत अच्छे earning प्राफ्थ हो सकती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको MetaForce के plan को समझाएंगे और इसमें आपको किस पिरकार से अपनी ID लगानी है वह हम आपको बताएंगे तो दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो अगर आप इस system में हमारे द्वारा join होते हो तो हम आपको और आपकी टीम को फुल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे अगर किसी को यह plan समझ में नहीं आता है तो वह है meeting के द्वारा समझाया जाएगा और इस system से related आपको नई नई पोस्ट और नई नई जानकारी देखने को मिलती रहेंगी तो दोस्तो जोइन होने के लिए description में mobile number मिल जाएगा या फिर आपको इस screen पर number सो हो रहा होगा इस पर contact करें आप आप यह देखिए इस system में आपको किस पिरकर से कमाई होती है दोस्तो metaforce में आपको total 12 slot देखने के लिए मिल जाएगे दोस्तो इसमें आपको कोई भी अलग slot और नहीं मिलेगा देखने के लिए आपको सिर्फ यही 12 slot देखने के लिए मिलेंगे और आप minimum एक slot चे साथ joining लगा सकते हैं जो कि हम आपको पताने वाले हैं दोस्तो जो पहला slot है इसका नाम S6 है और दूसरा slot इसका नाम S6 है और तीसरा slot इसका नाम S3 है दोस्तो यह देखिए पहले और दूसरा slot में आपको 6-6 गोले दिख रहे होंगे पहले 2 गोले उपर हैं और 4 गोले नीचे यह total 6 गोले हैं और इसका नाम S6 और दूसरे में भी 6 गोले इसका नाम S6 और तीसरे में आपको तीन गोले दिखाई देंगे इसका नाम S3 है इसी पिरकार से आपको हर दो सिलोटों के बाद तीसरा सिलोट S3 दिखाई देगा तो इसी पिरकार से आपको इसमें टोटल 12 सिलोट दिख जाएंगे और चार सिलोट इसमें S3 के मिल जाएंगे आपको देखने के लिए अब आप यह देखिए जो आपका पहला सिलोट है S6 यह वरकिंग और नोन वरकिंग इसमें दोनों प्रिकार से आपको इंकम होती है और जो S3 बिलान है इसमें आपको टोटली वरकिंग इंकम मिलेगी जो कि आपको इसमें सेल्फ और डाउन लाइन के थिरू S3 सिलोट में इंकम आएगी दोस्तो जैसे कि आपको फोर्स आज में S3 सिलोट में टोटली वरकिंग सिलोट है और X4, XXX और X-Gold working और non-working दोनों है तो दोस्तो यह सिलोट आपको अलग-अलग बाई करने होते थे लेकिन इस सिस्टम में ऐसा नहीं है यह सिस्टम आपको किरम भाई किरम ही बाई करने है जैसे पहले पहला सिलोट बाई करना है फिर दूसरा फिर तीसरा तो आपको working और non working दोनों पिड़कर से income मिलनी मिलनी है तो दोस्तो यह system बहुत ही अच्छा system है इस system को आप जरूर जोन कीजिए और बहुत ही trustable और decentralized system है अब दोस्तो यह देखिए जैसे कि आपको पहला slot दिख रहा होगा S6 का इसमें आपको 6 कोले दिख रहे हैं और जैसे ही आप इसमें ID लगाते हैं तो इसमें आपकी ID 5 DAI से लगती है यानि कि 1 DAI 1 डॉलर के बरावर होती है और एक डॉलर 85 रुपे के something का आता है तो दोस्तो इस system में जुन ले के लिए हम आपको minimum investment बता देते हैं दोस्तो आपको इसमें जोइन होने के लिए कम से कम एक सिलोट के साथ जोइन होना कमपल सरी है अब यह देखिए पहला सिलोट आपको 5 DAI का देखने के लिए मिल जाता है जो कि आपके बेलिट में 5 DAI stable coin होने जरूरी है जो कि 1 DAI 1 डॉलर के बरावर की होती है और दोस्तो दो डॉलर की आपके पास polygen की smart chain होनी चाहिए जो कि इसकी network fees होती है दोस्तो इसकी network fees बहुत ही कम काटी जाती है फोर्साज के मुकाबले अब यह देखिए आपका पहले सिलोट में जो investment होता है बहे कम से कम 600 रुपे के लगबग होता है और दोस्तो अगर आप इसमें दूसरा सिलोट S6 का भी activate करना चाहते हैं तो इसमें आपको 10 die की और जलूट पड़ेगी जो कि आपको 830 से 850 रुपे के बीच में मिल सकते हैं और दोस्तो आपको इसमें पहले और दूसरे सिलोट के साथ joining लगाना चाहते हो तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट 1400 से 1500 रुपे के बीच में आ जाएगा दोस्तो अगर आप इसमें S3 जो की तीसरा सिलोट है अगर आप इसको भी activate करना चाहते हैं तो आपके पास 20 die stable coin और होने चाहिए जो कि आपको 1700 रुपे के लगवक के मिल जाएंगे और दोस्तो अगर आप तीनो सिलोटों में एक साथ जोइनिंग लगाना चाहते हो तो आपकी total investment 32 सो रुपे के लगवक की हो जाती है और आपकी तीनो सिलोटों में ID लग जाती है लेकिन दोस्तो अगर आप minimum एक सिलोट में भी लगाते हैं तो आपको एक सिलोट में भी अपने डाउनलाइन की ID लगा सकते हैं आपको उससे भी बरावर इंकम मिलेगी अब हम आपको इस प्लान को समझाते हैं यह देखिए लेवल 1 S6 का पहला सिलोट है 5 डाई का सिलोट है दोस्तो यह देखिए आपको इसमें 6 गोले मिल जाएंगे जो की 2 गोले आपको उपर दिख रहे होंगे और 4 गोले नीचे दिखाई दे रहे होंगे अब दोस्तो जैसे ही आप अपने डाउन में किसी एक ब्यक्तिक को जोड़ते हो तो आपकी आईडी पहले बाले गोले में आके लगेगी और यह गोला भर जाएगा तो दोस्तो जो इसके 5 डॉलर हैं वहाँ आपको नहीं मिलेंगे वहाँ आपके क्रॉस लाइन या अपलाइन को चले जाएंगे और दोस्तो जैसे ही आपको इस दूसरी आईडी लगाते हो तो इस गोले के पैसे भी आपके अपलाइन या क्रॉस लाइन को चले जाएंगे अब दोस्तो जैसे ही आपको इस तीसरी आईडी लगाते हो तो यह देखिए वह है इस वाले गोले में ID आकर लगेगी और इसके पैसे आपको 5 DAI आपके बैलाट में पहुच जाएंगे automatically और दोस्तो जैसे ही आप को चौती ID लगाते हो तो यह देखिए इस वाले गोले में लगेगी तो इसके पैसे आपको मिलेंगे 100% जो कि यह सिलोट कितने का था फाइव डाई इस्टेबल कोईन का तो आपको फाइव डाई कोईन आपके बैलेट में मिल जाएंगे अब दोस्तो जैसे यह पांच में एडी लगाते हैं तो वह इस वाले सिलोट में आकर लगेगी जो यह पांच मां गोला दिख रहा है तो यह इसके भी आपको पांच टाई कोईन आपके बैलेट में पहुँच जाएंगे आटोमेटिकली और दोस्तो जैसे आप आप अईडी लगाते हैं तो एक मिना के अंदर ही आपके बैलेट में आपके कोईन पहुच जाते हैं अब दोस्तो यह देखिया आपको इसमें लास्ट और छटा गोला दिख रहा होगा, जैसे आप इस वाले गोले में किसी की ID लगाते हो, यानि कि आप छटी ID लगाते हो, तो वह आटोमेटिक इस वाले गोले में ID आगर लगेगी, और यह सिलोट आपका दो बारे से भरने के लिए खाली हो जाएगा, जो छटे गोले की ID है, जो इसका पैसा है, वह आपके अप्लाइन को चला जाएगा, जो कि यह सिलोट रिसेकल हो जाता है, अब दोस्तो, इसी फिरकाब से दूसरा सिलोट इसी पिरकार से काम करता है, लेकिन दोस्तो, अगर आप दूसरे सिलोट को अक्टिवेट नहीं करते हो, और आपका डवन लगेंगी दूसरे सिलोट में क्योंकि दोस्तों अगर आपका मेछ एक्टिवेट होगा तभी आईडी आपके डाउन में लगेंगी वरना वह आपके अपलाइइन जिसका भी दूसरे सिलोट क how live होगा भ्याat उसके डाउन में जाके लग जाएंगी इसलिए दोस्तों जैसे कि आपने पहले सिलोट में 6 ID लगाई और आपने उसमें 5 डाई का इंवेस्टमेंट किया था और आपको उसमें से 15 डाई मिल चुके हैं तो दोस्तों 10 डाई आप अगले सिलोट में एक्टिवेट करने के लिए लगा दीजिए जो कि दोस्तों आपको 5 डाई आपकी बच भी जाएंगी और आपको सिलोट भी नेक्स्ट एक्टिवेट हो जाएगा और इस सिस्टम में आपको एक ऑटो अपगरेट का ऑप्सन मिल जाता है जो कि दोस्तों आप उससे चालू भी कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं दोस्तों अगर आप उसको चालू रखते हैं तो जैसे ही आपका सिलोट रिसेंकिल होता है तो आटोमेटिक है आपका अगला सिलोट एक्टिवेट कर दिया जाता है जिससे कि आपका डाउन लाइन आप से पहले सिलोट एक्टिवेट नहीं कर सकता और सारी का सारी फिर आप ही को मिलेगी और सभी ID आप ही के डाउन में लगेंगी तो दोस्तो जैसे ही देखिए आपका दूसरा सिलोट दस्रेटाई का है तो यह देखिए आपका दूसरा सिलोट आटोमेटिक अप्रेट हो गया था अब आपने जैसे कि पहले 6 ID लगाई थी तो आपको और 6 ID नहीं लगानी है इसके लिए दोस्तो आप पहले सिलोट में कितनी भी ID लगा सकते है लेकिन जो आपका डाउन लाइन कोई भी अगर दूसरा सिलोट आक्टिवेट करता है तो वह आप भी के डाउन में आके लगेगा आटोमेटिक उसको आपको दुबारत से लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब दोस्तो जैसे कोई आपका डाउन लाइन पहला दूसरा सिलोट आक्टिवेट करता है यानि कि पहला डाउन लाइन दूसरा सिलोट आक्टिवेट करता है तो वह पहले वाले गोले में अड़ी लगेगी और इसकी income अप्लाइन को जाती है और कोई दूसरा डाउन लाइन एक्टिवेट करता है तो इस गोले की income भी अप्लाइन को जाती है अब तीसरा डाउन लाइन सिलोट को एक्टिवेट करता है दूसरे वाले को तो इसकी इंकम आपको मिलेगी और चौथा डाउन लाइन सिलोट को एक्टिवेट करता है तो इसकी इंकम नेक्ट सिलोट एक्टिवेट होने के लिए एड हो जाएगी और जो पांचमा डाउन जाता है और सभी गोले फिर से खली हो जाते हैं दोस्तों यह सिलोट फिर से वरने के लिए रेडी है अब यह देखिए आपको दूसरे वारे सिलोट से जो चौथा पांस जमा और तीसरा गोला है इससे सभी से 10-10 डाई कोईन मिले हैं तो आपके पास 30 डाई कोईन हो गए थे जो कि 10 डाई कोईन तो आपके बेलेट में पहुंच जाएंगे और जो 20 डाई कोईन है वह आपके तीसरे सिलोट के लिए ऑटोमेटिक अपगरेट में पहुंच जाएंगे और आपका तीसरा सिलोट जो S3 है वह अक्टिवेट हो जाएगा अब यह देखिए जो S3 का सिलोट है इसमें आपको तीन गोले मिल जाएंगे अब आप यह देखिए हमने सबसे पहले 600-600 रुपे से 6 ID लगाई थी पहले सिलोड में तो उन सभी ने दूसरा सिलोड भी एक्किवेट कर लिया था जिससे कि हमारा तीसरा सिलोड भी अपग्रेड हो गया था अब दोस्तों जैसे ही हमारा सिलोड अपग्रेड हो जाता है तीसरा वाला अब हमारे डाउन में जो 6 डाउन लाइन है अकर उन में से कोई भी पहला डाउन लाइन इसलोड को एक्किबिट करता है तीसरे वाले को कभी भी तो बहए पहले वाले गोले में आईडि लगएगी और यह तीसरा सिलोड 20 डाई का है तो इसके पूरे 20 डाई हमको मिल जाएंगे पहले वाले गोले से अब दूसरा डाउन लाइन कभी भी 20 डाई वाला सिलोट एक्किवेट करता है तीसरा वाला तो इसके भी 20 डाई हमें मिल जाएंगे अब दोस्तो यह देखिए जैसे ही कोई तीसरा ब्यक्ति तीसरे वाले सिलोट को एक्किवेट करता है तो दोस्तो यह तीसरा सिलोट recycle हो जाएगा और इसकी income अप्लाइन को पहुच जाएगी अब हमारा सिलोट एक बार recycle हो चुका है और यह तीनों गोले फिर से खाली हो चुके हैं अब हमें इससे 20-20-40 die मिल चुके हैं और दोस्तो हमारा चौता सिलोट S6-40 die का है तो यह automatic upgrade हो जाएगा और हमारा चौता सिलोट खुल जाएगा लेकिन दोस्तो हमारे सिर्फ अभी तीन डाउन लाइन नहीं तीसरा सिलोट एक्टिवेट किया है जिससे कि हमें 40-40 die मिल गए हैं और हमारा सिलोट भी recycle हो गया है अब दोस्तो हमारा 14 सिलोट भी activate हो गया है अब है देखिए अभी हमारे 3 डाउन लाइन और बचे हैं तीसरा सिलोट एक्टिवेट करने के लिए अब जैसे ही हमारा 14 डाउन लाइन तीसरे वाले सिलोट को activate करता है तो वह पहले वाले गोले में अगर लगेगी यह देखिए और दोस्तो इसके 20 डाई हमें मिल जाएंगे अब जैसे ही हमारा पांचमा डाउन लाइन तीसरे वाले सिलोट को एक्टिवेट करता है तो हमें उसके भी पूरे 20 डाई इस्टेबल कोईन हमें हमारे बेलेट में मिल जाएंगे अब यह जो हमें 20 डाई मिले हैं जोकी 1770 रूपे के एक एक डाउन लाईन से हमें इंकम होती है दोस्तों यह income आप हमारी कहीं नहीं जाएगी जो यह 20-20 die है यह अब हमारी income बजी हुई रह जाती है दोस्तों कि अपग्रेड हमारा सिलोट पहले ही हो गया था जो हमारे 3 डाउन लाइन थे उन्हीं से हमारा सिलोट अपग्रेड हो गया था और यह जो दो डाउन लाइन है इनसे अब हमारा यह profit निकल गया है 40 die का अब दोस्तों यह देखिए हमने जैसे ही स्टार्ट किया था 600 रूपे से लेकिन आप हमें पर परसन से 1770 रूपे तक के मिल रहे हैं अब दोस्तों जैसे ही छटी ID लगती है तो यह तीसरा वाला सिलोट फिर से रिशाइकल हो जाता है और यह फिर से वरने के लिए रेडी हो जाता है दोस्तों इसी प्रिकार से आप इसमें बहुत बड़े इंकम कर सकते हो सिर्फ आपने स्टार्ट किया था 600 रूपे लगा कर और पहले सिलोट से आप तीन सिलोट से भी एक साथ एक्टिवेट कर सकते हो जो की 32 रूपे की निवेस्टमेंट है लेकिन आप पहले सिलोट से भी स्टार्ट कर सकते हो और अच्छी टीम बिल्ड़ अप कर सकते हो इससे आपको अच्छी इंकम होगी अब दोस्तों जो आपने चार सिलोट एक्टिवेट कर लिए हैं आपको जो पहला दूसरा तीसरा सिलोट है यह आपको दुवारा लाइफ में कभी भी दुवारा से एक्टिवेट नहीं करने होगे जैसे कि आप कोई भी साथ मा, आठ मा, दस मा, ग्यार मा बार मा, तेर मा, चौदनर मा, पंदर मा कितनी भी बड़ी टीम मनते हो और आपको जितनी भी इंकम होती है वह आपको फिर आपकी इंकम ही होगी आपको कोई भी सिलोट अपग्रेट नहीं करना होगा जैसे कि आपका पाजम सिलोट है फिर आपको वो अपग्रेट करना होगा छटा होगा वह अपग्रेट करना होगा आपको सिर्फ एक सिलोट एक बार अपग्रेट करना है लाइफ में फिर आपको दोवारा उसमें पैसा नहीं लगाना है जो आपने सिलोट पहरे एक्टिवेट कर लिए वो एक बार एक्टिवे है और बहुत ही अच्छा और ट्रेस्टेवल प्रोजेक्ट है दोस्तों यह क्रेप्टो करंशी बेस्ट पिलान है देखिए आपने काभी कंपनियों में देखा होगा तो सबी कंपनियों का पैसा उसकी बैफसाइट जो होती है तो उसी की आईडी में आता है लेकिन इस सिस्ट तो आप एक सीधी सी बात बताईए इस सिस्टम में लोग पैसा लगाते हैं लोगों को जोड़ते हैं तो इसमें कुछ benefit होता तभी तो जोड़ते हैं लोगों को इस से पैसा मिलता है उसका पैसा यूज होता है तभी तो इस सिस्टम में काम करते हैं वरना लोग क्यों आईए आपको सब कुछ पता चल जाएगा आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा इस पर कॉंटेक्ट कीजिए इस सिस्टम में आईडी लगाईए इसमें लाग दो लाग रुपे का इंवेस्टमेंट नहीं करना है आप 600,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 का अब आपको आईडी लगाने की बात बताते हैं दोस्तों वीडियो काफी लंभी हो चुकी है तो आपको अगर आईडी लगनी सीखनी है तो आप हम से कॉंटेक्ट कर सकते है या आपको डिस्क्रेप्शन में एक वीडियो की लिंग मिल जाएगी आप उस वीडियो पर करके भी आईडी लगाना सीख सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में से फितना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दन्यवाद